Yes, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video made for सिंह राशि। सिंह राशि के लिए जातकों के लिए यहाँ पे मैसेज था कि आप लोगों को इस वक्त बहुत ज़्यादा अक्टूबर के मंथ में बहुत ज़्यादा प्लेजर्स को आप इंजॉय करेंगे। प्लेजर मतलब खुशियाँ, पैशन मतलब अपने काम के लिए बहुत ज़्यादा जो है मन लगा के काम करना। आप थक भी गए हैं, पैरों में दर्द हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, लेकिन मुझे मेरा काम करना है चाहे जो हो जाए। ये फीलिंग आपको आगे बढ़ाएगी और ये फीलिंग रहेगी। पैशनेट होना, किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेके काम करना और एक आ, कुछ क्रिएटिव काम करने की कोशिश करना, बदलाव लाने की कोशिश करना अपने काम के लिए। आप चाहें अपने हाउसवाइफ को, घर को मैनेज करना चाह रहे हैं तो पैशनेट होना, या अपने किसी बिजनेस को, या आप स्टूडेंट हैं तो स्टडीज़ में पैशनेट रहेंगे। इस वक्त आप बिल्कुल भी यहाँ मैसेज हो रहा है कि बिल्कुल डलनेस और इनएक्टिवनेस जैसे होता है ना, डल होने लगते हैं, आलसी, ये सब चीज़ें आपके में रहेंगी ही नहीं, क्योंकि आप जो भी करेंगे वो इतनी प्लेजर्स के साथ करेंगे, खुशी के साथ करेंगे कि ये सब चीज़ें आपकी ज़िंदगी को सेफ बनाएँगी, ये सब चीज़ें आपकी ज़िंदगी को सुरक्षित बनाएँगी। ज़िंदगी को सुरक्षित बनाना बहुत ज़रूरी होता है, तो इसलिए ज़रूरी है कि अपने आप को सुरक्षित रखिए। इस वक्त आप पैशन और प्लेजर्स का यहाँ पे मैसेज आ रहा है। इस वक्त ज़मीन से जुड़ना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि उससे स्टेबिलिटी आती है लाइफ में। अगर आप कुछ रेमेडीज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप आ, आ, मिट्टी के बर्तन में पानी पीना, गिलास में पानी पीना, ज़मीन में बैठ कर के खाना खाना, या ज़मीन पे बैठ कर के आप मेडिटेशन करते हैं, तो ये भी अर्थ एलिमेंट हैं ये सारे। तो अदर अर्थ एलिमेंट्स भी होते हैं, उनसे थोड़ा सा अपने आप को कनेक्ट रखिए। नेचर में बैठिए, घास पे बैठिए, टहलिए थोड़ा सा। आप अगर ये सब चीज़ें करते हैं, आपकी देखिए ये सब बहुत अच्छे रेमेडीज़ हैं, छोटे छोटे से रेमेडीज़ हैं, लेकिन बहुत चमत्कारी होते हैं। तो अपने आप को ज़िंदगी में जुड़ाव रखिए अपने जड़ से, जो आपकी जड़ है। आपकी जड़ कहाँ है? आपके एंसेस्टर्स। आपकी जड़ कहाँ है? आपके टीचर्स, आपके सीनियर्स, आपके कोई गुरु, उनसे जुड़े रहिए, वो भी ग्राउंडिंग देंगे आपको, उससे आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी आएगी। जुड़े रहिए ऐसे लोगों से। और आपका यहाँ मैसेज आ रहा है कि ऐसा अगर आप करते हैं तो यूनिवर्स आपके लिए एक द्वार खोल रही है। किस चीज़ का? सक्सेस का, डेवलपमेंट का। सक्सेस मिलेगी आपको, ग्रोथ होगी आपकी। और जब किस्मत का दरवाज़ा यूनिवर्स खोलती है तो फिर तो आप समझ लीजिएगा आप भौचक्के रह जाएँगे, अचानक से ये सब चीज़ होगी। और यही समय है अक्टूबर के मंथ में जब आपका लक खुलते हुए दिखता है। हार्डवर्क करिए, कोशिश करिए, आपको सक्सेस मिल ही जाएगी। जब ये आ ही रहा है मैसेज, बिल्कुल होगी। आपको यहाँ पे भी मैसेज है, ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगी। आप ग्रोथ एक होता है ना दरवाज़ा खुलना, तो ये सब चीज़ें होंगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इसमें ये भी मैसेज आ रहा है कि आपको कई लोग जो है ना, आप अपने रेस्पेक्ट के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहेंगे, मुझको लोग रेस्पेक्ट दें, आदर करें मेरा। क्यों? क्योंकि आपने कुछ क्रिएटिव काम किया है। अपनी क्रिएटिविटी के लिए आप जाने जाएँगे। जो भी क्रिएटिव थिंग्स आप कर रहे हैं, उसके लिए आपको रेस्पेक्ट मिलेगा लोगों से। और यहाँ ये भी मैसेज आ रहा है कि आपको इस वक्त एक जैसे होता है ना, अपने सीने में जो भी प्यार आपको देना चाह रहा है, आपको कोई जना आपको अफेक्शन दिखा रहा है, लव दिखा रहा है, आपको भी पलट के उसको जैसे होता है ना शीशा, अपने चेस्ट के पास शीशा रख लीजिए तो क्या होगा? आप भी तो उस, आपका भी तो फ़र्ज़ बनता है ना कि आप उसको पलट करके अपना लव एंड अफेक्शन दिखाएँ, फीलिंग्स दिखाएँ, थैंक यू कहें उसको, उसने कुछ अगर हेल्प सपोर्ट किया है, वो भी आपके लिए काम आएगा एज अ रेमेडी। ये एक बहुत छोटे छोटे से उपाय यहाँ पे मैसेज हो रहे हैं आप लोगों के लिए Divine Energies से। और आपके यहाँ भी मैसेज आ रहा है कि दिमाग में बहुत तरह तरह की जो है सोचेंगे, बहुत तरह तरह के जैसे होता है ना थॉट्स आते रहना, सोचते रहना, ओवर थिंकिंग करने लगेंगे। तो थोड़ा सा रोकिएगा अपने आप को, ओवर थिंकिंग मत करिएगा। ये बात अच्छी है कि हाँ कुछ क्रिएटिव थॉट्स आना ये सब, लेकिन डे ड्रीमिंग करना और ये या ओवर थिंकिंग करना, ये सब चीज़ें टाइम वेस्टेज करते हैं और कुछ नहीं है। उसमें से कोई एक ऐसा थॉट अपने लिए रखिए जो कि आपको अच्छा लगता हो, उसको इम्प्लीमेंट करिए, मैनिफेस्ट करिए तो ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पे यहाँ पे ये मैसेज है नेक्स्ट जो आ रहा है इस मैसेज कि इस वक्त आप थोड़ा सा आसपास अवेयर रखिएगा, अपने आप जागरूक रखिएगा, अपने आँख और कान खोल के रखिएगा। मैं अगर फ्रैंकली कहूँ तो थोड़ा सा चालाक बन के रहिएगा, अगर मैं आपको यहाँ से कहूँ तो। आसपास लोग क्या कह रहे हैं, क्या चल रहा है, रिश्ते में क्या चल रहा है, प्रोफेशनल लाइफ में क्या चल रहा है आपके आसपास, ये। और इस वक्त मैं मानती हूँ कि इस वक्त आप कुछ भी चेंज नहीं कर पाएँगे अपने लाइफ में। यहाँ मैसेज यही आ रहा है, जो फर्स्ट मैसेज है इस कार्ड से आ रहा है, लेकिन चेंज तो नहीं कर पाएँगे, लेकिन अवेयर रहने को यूनिवर्स कह रही है। आपकी लाइफ में जैसी लाइफ चल रही है उसको सब चीज़ों को एक्सेप्ट कर लीजिए, क्योंकि इस वक्त आप कुछ बदल नहीं पाएँगे। हो सकता है नेक्स्ट मंथ नवंबर में आप कुछ मैसेज आ जाए, लेकिन इस वक्त अक्टूबर में आपका ये मैसेज आ रहा है कि इस वक्त चीज़ें आपको ज़्यादा बदल नहीं पाएँगे। और आसपास अवेयरनेस रखिए और अपनी इंट्यूशन को सुनिए। इंट्यूशन क्या होती है? आपकी इनर नॉलेज, विजडम, आपका अंदर अंदरूनी आवाज़, आपकी अंदरूनी आत्मा की आवाज़, जो आपका लाइफ का एक्सपीरियंस रहा है। कई बार ऐसा होता है ना कि हम मैसेज जो है वो लेते हैं इंट्यूशन से, इंट्यूशन कहती है, अंदर की आवाज़ कहती है नहीं ऐसे नहीं करो, वैसे करो, ये ठीक नहीं लगता है मुझको। ये क्या है? अंदर की इंट्यूशन है। इंट्यूशन को, अपनी इनर वॉइस को ज़रूर सुनिएगा। I think the message is very clear. Thank you so much. Thank you so much.